बिना मावा और बिना गैस को ऑन किए हुए यदि आप एक बढ़िया सी मिठाई बनाना चाहते हो तो ये रेसिपी आपको बहुत ही काम आ सकती है, क्योंकि आज हम एक बहुत ही सिंपल सी मिठाई की रेसिपी देखेंगे जिसको बनाना जितना आसान है उससे कई ज़्यादा ये दिखने में अच्छी लगती है और खाने में भी एकदम ही टेस्टी बनती है। और इस मिठाई के लिए सबसे बेस्ट नाम क्या रहेगा ये प्लीज़ आप मुझे सजेस्ट करिए। तो इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है कोई भी डाइजेस्टिव बिस्किट्स। मैंने ये मारी बिस्किट्स का इस्तेमाल किया हुआ है, आप इसके बदले चाहो तो पार्ले जी बिस्किट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने ये जो तीस रुपये वाले बिस्किट्स आते हैं जिसमें तकरीबन 250 ग्राम बिस्किट्स होते हैं, उनका इस्तेमाल किया हुआ है। तो पहले इन सभी बिस्किट्स को हमें तोड़कर एक मिक्सर जार में डालना है। इनको हम तोड़कर इसलिए डाल रहे हैं ताकि जो बिस्किट्स है ये फटाफट से ग्राइंड हो जाए और इसका पाउडर बहुत ही आसानी से बन पाए। और फिर इन बिस्किट्स को हम ग्राइंड करके इसका पाउडर रेडी करेंगे। तो आप मिक्सी को चालू बंद चालू बंद करते हुए इसका पाउडर बनाइएगा। चलिए ये जो बिस्किट का पाउडर है ये रेडी हो चुका है। तो अब एक बोल के ऊपर आपको इस प्रकार से एक छन्नी रखनी है और इसके अंदर हम इस बिस्किट के पाउडर को ऐड करेंगे। इस पाउडर को छानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफ़ी बार बिस्किट्स के बड़े बड़े टुकड़े इसमें रह जाते हैं। चलिए इसको मैंने अच्छे से छान लिया है और जैसे कि आप देख सकते हो कि इसमें अभी भी बिस्किट्स के कुछ टुकड़े पड़े हुए हैं, तो इनको हम वापस ग्राइंड करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन बड़ी चम्मच देसी घी। आप घी के बजाय इसमें मेल्ट किया हुआ बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर इसमें जाएगा एक छोटी चम्मच वेनिला एसेंस। वेनिला एसेंस डालना काफ़ी ज़रूरी है, वरना फिर आपको बिस्किट का टेस्ट आएगा। यदि आपके पास वेनिला एसेंस ना हो तो फिर आप इसके बजाय थोड़ा सा इलायची पाउडर भी डाल सकते हो। इलायची पाउडर डालने से भी इस मिठाई का जो टेस्ट है वो काफ़ी बढ़िया आएगा। अब बस इन सभी चीज़ों को हम एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर हमें इसमें ऐड करना है कंडेंस मिल्क। तो मैंने एक कप कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल किया हुआ है और ये कंडेंस मिल्क को मैंने घर पर ही बनाया हुआ है। और अगर आप भी जानना चाहते हो कि घर पर कंडेंस मिल्क कैसे बनता है तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर लिखकर बताइए और उसकी भी रेसिपी मैं आपके साथ बहुत जल्द शेयर करूंगा। कंडेंस मिल्क डालने से ये जो मिठाई है ये काफ़ी मीठी बनेगी। और यदि आप कंडेंस मिल्क इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो आप इसकी जगह पर पीसी हुई चीनी का इस्तेमाल कर सकते हो। सारा का सारा कंडेंस मिल्क एक साथ ना डाले, इसको आप थोड़ा-थोड़ा डालते जाइए और इसको मिक्स भी करते रहिए। अब इस डो को बनाने के लिए हमें इसमें ऐड करना है दूध। तो आपको बिल्कुल रूम टेम्परेचर वाले दूध का इस्तेमाल करना है और इस दूध को भी आप थोड़ा-थोड़ा ऐड करते जाइए और इसको इस डो में अच्छे से मिक्स करते रहिए। आपको इसमें उतने दूध का इस्तेमाल करना है जितने दूध में इसका एक सेमी सॉफ्ट डो नहीं बन जाता। ये जो मिठाई हम बना रहे हैं ये बनाने में जितनी आसान है ना, उससे कई ज़्यादा ये खाने में टेस्टी लगती है। और मुझे यकीन है कि इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप 100% इस मिठाई की रेसिपी को ट्राई करोगे। चलिए ये जो मिठाई बनाने का डो है ये रेडी हो चुका है। तो अब इस डो में से आपको दो हिस्से करने हैं, लेकिन इसमें से एक हिस्से को आप थोड़ा सा छोटा रखिएगा और एक हिस्से को बड़ा रखिए। अब जो डो का छोटा वाला हिस्सा था उसमें हम कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। तो ड्राई फ्रूट्स में मैंने बादाम, काजू और पिस्ता की कतरन ली हुई है।
और आपको इस मिठाई में कितने ड्राई फ्रूट्स डालने हैं और कौन-कौन से ड्राई फ्रूट्स डालने हैं, ये भी आप अपने पसंद अनुसार डाल सकते हो। और फिर इस डो को हम इस ड्राई फ्रूट्स के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। चलिए ये जो ड्राई फ्रूट वाला डो है ये बनकर रेडी हो चुका है। तो अब जो दूसरा बड़ा वाला डो था उसके अंदर हमें ऐड करना है आधा कप कोको पाउडर। यदि आपके पास कोको पाउडर अवेलेबल ना हो तो फिर आप इसके अंदर मेल्ट की हुई डार्क चॉकलेट डाल सकते हो, या फिर आपके पास जो भी चॉकलेट पड़ी हो उसका आप इस्तेमाल करोगे तो भी चलेगा। तो बस इस कोको पाउडर को और डो को हम अच्छे से एक बार मिलाएंगे और फिर इसके अंदर हमें लगभग तीन से चार बड़ी चम्मच जितना दूध डालना है ताकि ये जो कोको पाउडर है ये इस डो के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। चलिए अब ये जो चॉकलेट वाला डो है ये भी रेडी हो चुका है। तो अब जो ड्राई फ्रूट वाला डो था उसको आपको दो बराबर बराबर हिस्सों में डिवाइड करना है, क्योंकि इसमें से हम दो रोल्स बनाने वाले हैं। और ठीक इसी प्रकार से जो चॉकलेट वाला डो था उसको भी आपको दो बराबर बराबर हिस्सों में डिवाइड करना है। अब ड्राई फ्रूट वाले डो को आप एक चकले के ऊपर रख कर या फिर किसी भी एक फ्लैट सरफेस के ऊपर रख कर इस प्रकार से आप इसे रोल करिए। चलिए ये जो ड्राई फ्रूट का रोल है ये बनकर रेडी हो चुका है। तो अब आपको इस प्रकार की एक प्लास्टिक की शीट लेनी है। आप चाहो तो इसके बजाय फॉइल पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो पहले हम इस प्लास्टिक शीट या फिर फॉइल पेपर पे थोड़ा सा घी अप्लाई करेंगे और इस घी को हम हर तरफ अच्छे से स्प्रेड करेंगे। घी डालने से क्या है कि ये जो डो है ये इस पर चिपकेगा नहीं और हम इसको आसानी से बेल पाएंगे। तो जो चॉकलेट वाला डो था उसको आपको इसके ऊपर रखना है और पहले इसको आप हाथों से ही अच्छे से स्प्रेड करते जाइए और फिर इस डो के ऊपर वापस एक प्लास्टिक की शीट आपको रखनी है और फिर एक बेलन की सहायता से हमें इसको बेलना है। इसको बेलते समय पर ये साइड से थोड़ा सा फट सकता है, तो ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है। आप इसको हाथों से इसे दबा दबा कर अच्छा सा शेप दे सकते हो। अब जो ड्राई फ्रूट का रोल हमने रेडी किया हुआ था उस रोल को हमें इसके ऊपर रखना है और जैसे कि आप देख रहे हो कि इन दोनों की जो साइज़ है वो एक जैसी है। तो अब ध्यान से देखिए कि हमें इसको फोल्ड कैसे करना है। तो जो प्लास्टिक की शीट है उसकी सहायता से हम इसका रोल रेडी करेंगे। तो आपको इसको थोड़ा सा उठाना है और इस चॉकलेट वाले डो को आपको ड्राई फ्रूट वाले रोल के ऊपर रखना है और इसको हल्का सा प्रेस भी करते जाइए। ऐसा करने से ये दोनों जो डो है ये एक दूसरे के साथ अच्छे से चिपक जाएंगे। फिर प्लास्टिक को आप वापस उठा लीजिए और फिर उसको वापस आपको ऐसे रोल करना है। इसको रोल करते समय पर एक बात का ध्यान रखें कि आपको इसको दबाते भी जाना है ताकि इसका एक अच्छा सा टाइट रोल बनकर रेडी हो जाए। यदि आप इसको ठीक से रोल नहीं करोगे तो ये बीच में से कहीं से थोड़ा सा खुला रह जाएगा और फिर आप चाहो तो इसको थोड़ा सा ऐसे रोल कर सकते हो। अब इस रोल की जो दो साइड्स है उसको आपको अंदर की तरफ लेकर जाना है और इसको आप अच्छे से बंद कर लीजिए। चलिए हमारा ये जो रोल है ये ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। तो अब सबसे आखिर में हम क्या करेंगे कि ये जो प्लास्टिक की शीट है इसके ऊपर हम थोड़ा सा पिस्ता ऐड करेंगे।
आप चाहो तो इसमें और भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हो। और फिर हम इस रोल को इस पिस्ता के ऊपर अच्छे से घुमाएंगे ताकि ये जो पिस्ता है ये इसके ऊपर अच्छे से चिपक जाए। चलिए हमारा ये जो मिठाई बनाने का रोल है ये बनकर रेडी हो चुका है और ठीक इसी प्रकार से आपको जो दूसरा वाला रोल था उसको भी बनाकर रेडी करना है। अब इस रोल को हम प्लास्टिक शीट से या फिर फॉइल पेपर से अच्छे से कवर करेंगे और इस प्लास्टिक की जो साइड्स है इसको भी हम रबर बैंड से बंद करेंगे। चलिए हमारा ये जो रोल है ये रेडी हो चुका है और इसी प्रकार से मैंने दूसरे वाले रोल के ऊपर भी प्लास्टिक की शीट लगा ली है। तो अब इन रोल्स को आपको फ्रीजर में तकरीबन दो घंटे के लिए रेस्ट करने देना है ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तकरीबन दो घंटे हो चुके हैं और ये जो रोल है ये अच्छे से सेट हो चुका है। और जैसे कि आप देख रहे हो कि ये जो रोल है ये दिखने में कितना बढ़िया लग रहा है। तो अब हम इस रोल को पीसेस में कट करेंगे। ये mithai roll दिखने में जितना अट्रैक्टिव लग रहा है ना, उतना ही ये खाने में टेस्टी भी लगता है। तो कैसी लगी आपको ये मिठाई की रेसिपी? उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा और आपको और कौन-कौन सी रेसिपीज जाननी है ये भी आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर लिखकर बताइए।